Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो ये वैकेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी। मैं पहले बता दूं, ये वैकेंसी सभी के लिए है जो भी फ्रेशर कैंडिडेट हैं और जो भी ग्रुप ए और बी की परमानेंट गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट में, यूपीएससी की तरफ से ये वैकेंसी है आपकी। और ये वैकेंसी अभी आई नहीं है, बट मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको इसके लिए प्रिपेयर होना ज़रूरी है पहले से, क्योंकि इसमें कोई भी रिटन एग्जाम आपका नहीं होगा, डायरेक्ट आपका इंटरव्यू होगा और आपको ग्रुप ए और ग्रुप बी की पोस्ट मिल जाएगी परमानेंट यूपीएससी के अंदर। तो काफ़ी कम लोगों को ये पता है, एक तरह की हिडन पोस्ट ही रहती है, वो कब आती है कब नहीं आती है आपको पता भी नहीं चलेगा इसके बारे में। तो ये जो एडवर्टीजमेंट है जो आपको स्क्रीन में दिख रहा है, ये आपका दिसंबर 2021 का है, ठीक है। तो 22 में वैकेंसी नहीं आई, अब 23 में आपको, अ, जनवरी, फरवरी या मार्च, इन तीन महीनों में कभी भी ये नोटिफिकेशन डिटेल में नया देखने को मिल जाएगा। बट उससे पहले मैं आपको बताया था कि कौन-कौन इसमें अप्लाई कर पाएगा, क्योंकि ये आने वाली है वैकेंसीज। तो कंप्लीट वीडियो देख लेना और शेयर नहीं किया वीडियो को शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। तो बात करते हैं वैकेंसीज की, इंपॉर्टेंट है। तो वैकेंसीज बहुत सारी रहती है यूपीएससी में। एक तो आपके सिविल सर्विस का एग्जाम होता है जिससे आप, अ, I P S, I S बनते हैं ग्रुप ए की सर्विस से। बट अगर आप sociology, psychology, economics, stat, mathematics, आपके पास ये सब्जेक्ट है मास्टर्स में, तो आप ग्रुप ए की सर्विस में बिना सिविल सर्विसेज के भी जा सकते हो, ठीक है। बट आपकी पोस्ट जो है वो कुछ चेंजेस हो जाएंगी, काफ़ी चेंजेस होते हैं पोस्ट में, क्योंकि इसमें बीटेक वालों के लिए भी होती है। तो मैं मेन वैकेंसी की बात करूँगा सीधे, तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आती है फ्रेशर्स के लिए और किसी को पता भी नहीं होता कब आई और कब चलेगी वैकेंसी, आपको पता भी नहीं चलेगा इन वैकेंसीज के बारे में, क्योंकि न्यूज़पेपर वगैरह में कहीं आपको देखने को मिलेगी नहीं ये वैकेंसी। ये सिर्फ यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट में आपको देखने को मिलती है, बट आपको पता होना चाहिए कब आएंगी और आपको रेगुलर वेबसाइट चेक करनी पड़ती है, ठीक है। तो देखो बहुत सारी वैकेंसीज है इसमें। हम्म, तो हम सीधे ये सब बीटेक की वैकेंसी, हम मेन वैकेंसी की बात करने वाले हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर हो गई, ये सीनियर साइंटिफिक ऑफिसर हो गई, ये अलग पोस्ट है। तो देखो पीडीएफ काफ़ी बड़ा है और ये आपकी थ्री वैकेंसीज फॉर रिसर्च, हाँ ये है। देखो देखो पोस्ट नंबर ग्यारह, ठीक है। वैकेंसी कितनी है, तीन वैकेंसी है, three vacancies for the post of junior research officer, जो होगा रिसर्च स्टेट एंड एनालिसिस का, in union public service commission UPSC, जिसमें एक पोस्ट थी एससी की, एक थी ईडब्ल्यूएस की और एक थी जनरल की। बाकी एसटी और ओबीसी वाले जब भी ऐसी वैकेंसी आती है उनके लिए नहीं होगी तो फाइट करेंगे जनरल की पोस्ट में, ठीक है। तो किस वैके-, किस नाम से आती है आपकी पोस्ट, वो आती है आपकी, अ, junior research officer in UPSC, ये नाम से आपकी पोस्ट आती है। क्या लेवल है क्या है वो सब बात करेंगे। और ये पोस्ट जो, अ, फिजिकल डिसेबल है उनके लिए भी पोस्ट होती है, तो वो भी इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो ये उनके L V H H O L, ये उनके क्राइटेरिया है फिजिकल डिसेबिलिटी के कि कौन-कौन अप्लाई कर पाएगा। देखो आप इसका लेवल देखो, बिना रिटन एग्जाम के आपको परमानेंट जॉब मिलती है, तो ये बहुत बड़ी बात होती है, आपको पता भी नहीं होगा इसके बारे में। देखो आ, क्या है, the post is permanent, ठीक है, सब सब लिखा हुआ है, the post is permanent.
पे लेवल का रहेगा, पे लेवल आपका सेवन रहेगा, सेवन सी पी सी रहेगा सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग। और ये पोस्ट आपकी ग्रुप बी की गजेटेड नॉन मिनिस्ट्रियल पोस्ट होगी। एक तो परमानेंट होगी, ऊपर से ग्रुप बी की नॉन गजेटेड सेंट्रल गवर्नमेंट की पोस्ट होगी। मैक्सिमम एज लिमिट आपकी इसमें थर्टी ईयर रहेगी फॉर्म भरने की। अब क्वालिफिकेशन क्या चाहिए होती है इसके लिए वो देख लो। सब आपने अपना मास्टर्स या फिर M M S C masters आपने कंप्लीट कराओ स्टैटिस्टिक्स से तो फिल कर पाओगे। इससे नहीं किया है तो ऑपरेशनल रिसर्च से कंप्लीट किया हो मास्टर्स, या फिर मैथमेटिक्स से कंप्लीट किया हो, या फिर अप्लाइड स्टैटिस्टिक्स से कंप्लीट किया हो आपने, या फिर अप्लाइड मैथमेटिक्स या mathematical statistics from a recognised university. इससे किया है तो फॉर्म भर पाओगे। अगर ये कोई भी सब्जेक्ट आपके पास नहीं था मास्टर्स में तो आपने अपना मास्टर कंप्लीट करा हो इकोनॉमिक्स से, या फिर सोशोलॉजी से, या फिर साइकोलॉजी में, या फिर कॉमर्स में, और इन सभी सब्जेक्ट के साथ आपने मास्टर्स में स्टैटिस्टिक्स का एक पेपर पढ़ा हो, ठीक है। और अगर नहीं पढ़ा है मास्टर्स में आपने इन सब्जेक्ट के साथ स्टेट का पेपर, तो आपने पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा हो, तो पोस्ट ग्रेजुएशन में साइकोलॉजी वाले के पास स्टेट होती है, उनका एक पेपर होता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। इकोनॉमिक्स में स्टेट का पेपर होता है मास्टर्स में, वो भी भर सकते हैं। सोशोलॉजी का स्टेट का पेपर होता है, मुझे पता नहीं है, होता होगा वैसे। तो या तो ग्रेजुएशन में आपने वन ऑफ द सब्जेक्ट आपका स्टेट रहा हो, अगर नहीं था तो पोस्ट ग्रेजुएशन में आपके पास स्टैटिस्टिक्स एक पेपर आपने करा हो, साथ में मास्टर्स की डिग्री हो economics, sociology, psychology, commerce, stat, तो फॉर्म फिल कर पाओगे, बस इतना ही है, ठीक है। अब कंप्यूटर डिप्लोमा वगैरह है, इसकी आपको ज़रूरत है नहीं क्योंकि ये डिज़ायरेबल है, मैंडेटरी नहीं है बस। और इसके अलावा कुछ भी नहीं है इसमें, बस इतना चीज़ है। नोट, ये सब क्वालिफिकेशन है, ड्यूटीज़ करेंगे अभी देखो क्या काम करना पड़ता है आपको इस पोस्ट में, वो देख लो। एक्सपीरियंस नहीं मांगते कुछ भी। काम क्या होगा आपकी ड्यूटीज़, आपको असिस्ट करना है अपना सीनियर ऑफिसर को, ठीक है। Tabulation analysis, interpretation data, research की पोस्ट है तो आपको रिसर्च का आना चाहिए। डिज़ाइन प्रोग्राम, सॉफ्टवेयर प्रिपेयर टेबल्स करनी है, चार्ट एंड ग्राफ्स प्रिपेयर करने हैं आपको, और राइटिंग वेरियस स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट बनानी है आपको, और साथ में conducting of various research study करनी है आपको इसमें, सुपरविजन करना है अपडेशन डाटा प्रोग्राम को, और साथ में क्या है लॉजिकल चेकिंग एंड वेरिफिकेशन करनी है, अपडेट करने हैं, डाटा रिकॉर्ड करना है, सुपरविजन करना है safe keeping of data records को। बस इतना ही आपका काम है इसमें। और आपकी जो ज्वाइनिंग होगी वो न्यू दिल्ली हेडक्वार्टर में होगी, ठीक है। और उसके अलावा भी आपको और काम मिल सकते हैं। तो ये पोस्ट है आपकी जो आती है दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में आई थी, मैं बता दूंगा अभी भी, ये अपकमिंग वैकेंसी जो अभी जनवरी से मार्च के बीच में आपको देखने को मिल जाएगी, और हिडन अपॉर्चुनिटी है ये, तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी वैकेंसीज, ठीक है। तो बहुत कम लोगों को पता होती है इसके बारे में, और वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर देना। अब देखो आप इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले जब ये वैकेंसी आएगी आप इसका क्या भरोगे, आप इसका ऑनलाइन फॉर्म भरोगे, ठीक है। उसकी फ़ीस कितनी होगी, पच्चीस रुपीज़, ट्वेंटी फाइव रुपये फीस होगी आपकी ऑनलाइन फॉर्म की।
फीस जब सबमिट कर दोगे उसके एक या डेढ़ महीने बाद, वन एंड हाफ मंथ बाद आपका फॉर्म जो है वो शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। जो भी बच्चे होंगे उनकी क्वालिफिकेशन वगैरह के हिसाब से आपका फॉर्म शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा, ठीक है। तो शॉर्ट लिस्टेड होने के बाद आपको ऑफलाइन इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा न्यू दिल्ली में, और आपको जो भी आपका सब्जेक्ट है उसकी बेसिक नॉलेज काफ़ी अच्छी होनी चाहिए इंटरव्यू के लिए। और जो पोस्ट है रिसर्च, स्टेट और एनालिसिस, तो आपको रिसर्च, स्टेट की काफ़ी अच्छी नॉलेज बना के जानी पड़ेगी। स्टेट की नॉलेज आपको होनी चाहिए, बस इसके बेस पर आपका इंटरव्यू लिया जाएगा। इंटरव्यू लैंग्वेज हिंदी, इंग्लिश दोनों में से जिसमें आप कंफर्टेबल हो उसमें आप इंटरव्यू दे सकते हो अपना, ठीक है। तो ये वैकेंसीज आपके आने वाली है। आई होप आपको सब चीज़ कंप्लीट समझ में आ गई होगी इसके बारे में। तो वीडियो को शेयर कर देना, इंपॉर्टेंट वीडियो पे भी कह रहा हूँ, और वीडियो को लाइक कर देना। जल्द मिलते हैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।